अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट वासिफ अली और आप देख रहे हैं crictales यूट्यूब चैनल। PAKISTAN और NZ की सीरीज़ जैसा कि आपको पता है कि जारी है और पहला मुकाबला धुल गया मुकम्मल तौर पर, सिर्फ और सिर्फ दो गेंदों का खेल हो पाया, जिसमें शाहीन आफरीदी की वो इन स्विंग गेंद ही जो है वो इस मुकाबले की हाईलाइट तसव्वुर की जाएगी, क्योंकि इसके अलावा तो बारिश खूब दिल खोल कर बरसी और सिर्फ और सिर्फ दो ही गेंदों का खेल पॉसिबल हो पाया। लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के हवाले से कि यहाँ पर कितनी बारिश आने वाली है, क्या मैच हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। साथ में आपको दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन के मुतालिक हम बताने वाले हैं और इस मैच की टाइमिंग, वेन्यू, हर चीज़ जो है वो आपको जानने को मिल जाएगी इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखने के साथ साथ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल अगर बात की जाए इस ऑल इंपॉर्टेंट मुकाबले की, तो ये मैच इन दोनों ही टीम्स के दरमियान रावलपिंडी स्टेडियम से खेला जाना है और मुकाबला होगा सात बज के तीस मिनट पे बीस अप्रैल को। सीरीज में पांच मैचेस हैं। पहला मुकाबला अठारह अप्रैल को हुआ था, जिसके बाद एक दिन की ब्रेक बीस को होगा दूसरा मुकाबला, फिर यहां पर इक्कीस को तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला होने वाला है, फिर तीन दिन की ब्रेक होगी, पच्चीस तारीख को चौथा टी ट्वेंटी और पांचवा टी ट्वेंटी सत्ताईस तारीख को खेला जाएगा। तो ये मैच रावलपिंडी से बीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को शाम सात बज के तीस मिनट पे पाकिस्तानी टाइम और आठ बजे इंडियन टाइम पे खेला जाएगा। इसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पर अब इंपॉर्टेंट सिचुएशन की, पिच और वेदर कंडीशन की, तो वो मैं आपको बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर बात की जाए यहाँ पर क्या लिए कि जो पिच रिपोर्ट है उसकी, तो पिच रिपोर्ट में पहली इनिंग्स का एवरेज स्कोर इंटरनेशनल मैचेस का रावलपिंडी में एक सौ पचपन का है, दूसरी इनिंग्स का एवरेज स्कोर एक सौ इक्यावन का है, लेकिन विकेट अच्छी है तो हाई स्कोरिंग मुकाबला में देखने को मिलेगा और जो टीम बॉलिंग करती है उनके जीतने के चांसेस और इम्कानात भी काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। तो ये है दोस्तों यहाँ पर कह लीजिए कि पिच की रिपोर्ट अब हम आपके साथ शेयर कर देते हैं। यहाँ पर वेदर की कंडीशन, क्योंकि वेदर एक अहम रोल प्ले करने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो वेदर ही बना हुआ है, क्योंकि अगर मैच होगा तो ही हम किसी प्लेयर की परफॉर्मेंस पर बात कर पाएंगे, तो ही हम बता पाएंगे कि कौन सा प्लेयर सही है कौन सा नहीं है, किस प्लेयर को प्लेइंग इलेवन में होना चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो वो है यहाँ पर वेदर की कंडीशंस। तो वेदर की अगर बात की जाए तो वेदर परफेक्ट है, अच्छा बताया जा रहा है, वेदर परफेक्ट ही आप इसे बोल सकते हैं, क्योंकि बारिश होने के चांसेस नहीं बताए जा रहे हैं सैटरडे वाले दिन हफ्ते की शाम को, और ऐसा कहा जा रहा है कि मैच पूरा होने वाला है बिना किसी दिक्कत के, ये मुकाबला जो है वो आगे बढ़ेगा। तो ये एक बड़ी ही ज़बरदस्त खबर है सभी के सभी क्रिकेट फैंस के लिए। सैटरडे वाला मैच भी पूरा होगा और उसके बाद संडे वाला मैच यानी कि इक्कीस तारीख को जो तीसरा टी ट्वेंटी है वो भी पूरा होने वाला है। तो ये है अब सिचुएशन यहाँ पर वेदर के मुतालिक। जिसके बाद अगर देखा जाए यहाँ पर अगली इस सिचुएशन को। तो अगली जो चीज़ है, अगली जो सिचुएशन है वो है दोनों टीम्स की playing eleven. First of all team New Zealand की प्लेइंग इलेवन की अगर बात की जाए तो न्यूजीलैंड ने अपनी प्लेइंग इलेवन जो खिलाई थी वही लगभग खेलने वाली है, जिसमें ब्रेसविल की कप्तानी कर रहे हैं, मार्क चैपमैन का नाम हमें देखने को मिल जाएगा। चैपमैन के बाद टिम साइफर्ट हैं, क्लार्कसन मौजूद हैं, इसके अलावा जैकब डफी टीम का हिस्सा है, डीन फॉक्सक्रॉफ्ट हैं, जिमी जिमी नेशम जो है वो दोस्तों टीम का हिस्सा है, बेन लिस्टर का नाम देखने को मिलेगा और साथ ही साथ रॉबिन्सन टीम का हिस्सा है, बेन सियर्स टीम में शामिल हैं और सूरी को हम खेलते हुए देखने वाले हैं। तो ये है टीम न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन। जिसके बाद अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर टीम पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन की। तो पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन भी अब आपके सामने मौजूद है, जिसमें पहला बड़ा नाम मोहम्मद रिजवान का। मोहम्मद रिजवान और साइम अयूब मिलकर ओपनिंग करेंगे। बड़ी ही ज़बरदस्त क्रिकेट खेलने की ये काबिलियत रखते हैं दोनों ही प्लेयर्स, ख़ास तौर पे साइम अयूब जिस दिन का बल्ला चलता है तो खूब अच्छे से ये रन्स को बटोरते हैं और हाई स्कोर जो है वो बनाने की ये काबिलियत रखते हैं। तो साइम अयूब जो है वो दोस्तों टीम की प्लेइंग इलेवन में मौजूद रहने वाले हैं, तेज़ क्रिकेट खेलेंगे ये यकीनन। मोहम्मद रिजवान का नाम देखने को मिल जाएगा। जिसके बाद नंबर तीन पे हैं बाबर आजम। मोहम्मद रिजवान को अपने तीन हज़ार टी ट्वेंटी रन्स को पूरा करने के लिए सिर्फ और सिर्फ अब उन्नीस रन्स की और ज़रूरत है। बाबर आजम कप्तान बने हैं वंस अगेन, लेकिन जो चीज़ अब देखने लायक होगी वो ये होगी कि क्या बाबर आजम जो है वो उनकी बैटिंग के हवाले से अगर हम बात कर लेते हैं तो क्या यहाँ पर उनकी जो बैटिंग है वो भी इफ़ेक्ट होती है इस चीज़ से या नहीं होती, ये भी अब देखना होगा। तो इसके बाद अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर अगले प्लेयर की तो वो हैं उस्मान खान, जिनको टीम में शामिल किया गया दोस्तों इन प्लेस ऑफ फ़खर ज़मान। फ़खर ज़मान ने पी एस एल में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी थी तो इस वजह से अब इनको टीम में खिलाया गया है। तो उस्मान खान का डेब्यू मैच पिछला था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बारिश की वजह से वो मुकाबला नहीं हो पाया और इनको हम इन एक्शन नहीं दे पाए। लेकिन अब अगले आने वाले मैचेस में यकीनन ये हमें इन एक्शन दिखाई देंगे, क्योंकि हर रोज़ तो बारिश नहीं होती ना। तो दोस्तों इफ्तिखार अहमद जो है वो टीम की प्लेइंग इलेवन में अब मौजूद रहने वाले हैं। Iftikhar Ahmed as a hard hitting player हैं और साथ ही साथ ये फिनिशिंग रोल जो है वो बहुत ही अच्छे से सर अंजाम देंगे, तो इनको हम देखने वाले हैं। और इफ्तिखार अहमद के बाद इरफान खान नियाज़ी का डेब्यू हुआ था, अच्छे ज़बरदस्त गन फील्डर हैं, बड़े ही ज़बरदस्त फील्डिंग करते हैं ये और साथ में बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, तेज़ शॉट्स लगाने की भी ये काबिलियत रखते हैं, तो ये टीम में अब मौजूद रहेंगे। जिसके बाद सर्फ शादाब खान का नाम देखने को मिलेगा, एज ए ऑलराउंडर प्लेयर ये खेलने वाले हैं। और अबरार अहमद का भी डेब्यू हुआ था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली के बारिश की वजह से इनको इन एक्शन नहीं देख पाए हम। अबरार अहमद, उस्मान खान और इरफान खान का डेब्यू था पहला टी ट्वेंटी मुकाबला, लेकिन ये कोई भी काम करने में कामयाब नहीं हो पाए क्योंकि बारिश ने सिर्फ और सिर्फ दो ही गेंदों का खेल होने दिया। शाहीन आफरीदी जिन्होंने अपने पहले ओवर में विकेट लेने की वो जो रवायत है उसको बरकरार रखने की कोशिश की और उन्होंने आते ही बोल्ड आउट किया। इन स्विंग ज़बरदस्त वो गेंद थी जो कि बल्ले और बैट के दरमियान में से गुजरते हुए मिडल स्टंप से जाकर टकराई और इस तरह टीम न्यूजीलैंड ने अपनी पहली विकेट को लूज़ किया था, जिसके बाद मैच को रोक दिया गया। शाहीन आफरीदी ने अच्छी बॉलिंग की। उसके बाद नसीम शाह नसीम शाह जो कि कम बैक कर रहे हैं, इनका कम बैक भी अब देखने लायक होगा। इंजरी के बाद ये इंटरनेशनल मुकाबला जात खेलने वाले हैं, काफ़ी लंबे टाइम के बाद ये खेलेंगे, तो देखते हैं कि कैसी परफॉर्मेंस रहती है नसीम शाह की। नसीम शाह के बाद मोहम्मद आमिर मोहम्मद आमिर लगभग कोई साढ़े तेरह सौ दिन के बाद क्रिकेट खेल रहे हैं, लगभग कोई चार साल गुजर चुके हैं जब से ये आखिरी पाकिस्तान की तरफ से मुकाबला खेले हुए थे। तो अब देखते हैं कि इस मैच में इनकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है और ये अपनी टीम के लिए फ़ायदेमंद साबित हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। तो अच्छी प्लेइंग इलेवन है पाकिस्तान की, नए प्लेयर्स को भी चांसेस दिए जा रहे हैं इस प्लेइंग इलेवन में। आपकी क्या यही प्लेइंग इलेवन है या फिर कोई और प्लेयर को खेलते हुए आप देखना चाहते हैं, ये भी आपने देना है हमें बता लाइव चैट और कमेंट बॉक्स में जाकर। यहाँ पर इमाद वसीम भी पाकिस्तान के पास अवेलेबल हैं और कहीं ना कहीं इस सीरीज़ में उनको भी यूटिलाइज़ किया जाएगा। तो पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन वर्ल्ड कप के लिए जो है वो दोस्तों काफ़ी तगड़ी और अच्छी दिखाई दे रही है और उम्मीद करेंगे कि पाकिस्तानी टीम जो है वो हमें वर्ल्ड कप और वर्ल्ड कप से जो इंग्लैंड के साथ वर्ल्ड कप से पहले जो इंग्लैंड के साथ चार टी ट्वेंटी खेलने हैं, आयरलैंड के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी खेलने हैं, तो पाकिस्तान की टीम वहां पर अच्छा परफॉर्मेंस देगी। आई सी सी की रैंकिंग की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आई सी सी की जो रैंकिंग है इसके ऊपर इफेक्ट ये पड़ेगा कि पाकिस्तान की टीम अगर चार सिफर से जीती है इस सीरीज़ को तो आई सी सी की रैंकिंग में टॉप थ्री में आ जाएगी टीम पाकिस्तान। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की टीम की रैंकिंग इस वक्त नंबर पाँच की है और अगर वो न्यूजीलैंड को अगले सारे के सारे मैचेस में हरा देते हैं तो फिर पाकिस्तान की रैंकिंग यकीनन इंप्रूव कर सकती है। तो दोस्तों ये है इस मुकाबले का प्रीव्यू। यहाँ पर दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाना है बीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को। बारिश नहीं होगी, अच्छी खबरें हैं। आपके ख्याल से कौन सी टीम जीतने वाली है इस मुकाबले को, ये देना है बता आपने। कर देना है वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल के निशान को दबा देना है। और यहाँ पर हमारे साथ आपने लाइव स्ट्रीमिंग अगर इस मैच की एंजॉय करनी है तो हमारे साथ मैच टाइम पे लाइव जुड़ जाना है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इसी सेम चैनल पर। और इसके अलावा पाकिस्तान में अगर आप ये वाला मुकाबला लाइव देखना चाहते हैं तो ए स्पोर्ट्स पर आपको ये मुकाबला लाइव देखने को मिल जाएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अपने होस्ट एंड दोस्त वासिफ अली को इजाज़त दीजिए। Take care and bye bye.